Good morning class three. Welcome again Hindi reader online class. Students previous class में हमने Hindi reader chapter two Veer Androcles की स्टोरी रीडिंग करी थी। लर्न है सभी को कि वीर एंड्रोक्लीज कौन था, कहाँ का रहने वाला था, उसके मालिक ने उसके साथ कैसा व्यवहार किया, शेर से उसकी मित्रता कैसे हुई, ये सब कुछ था ना उस स्टोरी में। तो आज हम उस चैप्टर के शब्दार्थ और क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो जल्दी से अपनी बुक ओपन कीजिए, मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स बुक में ही लगवाऊंगी, तो आप ध्यान से बुक को देखना और अपने आंसर लगाना। ओके, फिर अपनी नोटबुक में नीट एंड क्लीन वर्क करना। Okay students, let's start Veer Androcles chapter two Hindi reader. शब्दार्थ निकालिए। निकाल लिए सभी ने शब्दार्थ? स्टार्ट करें। फर्स्ट है बर्ताव। बर्ताव का मतलब क्या होता है? व्यवहार। क्या होता है? व्यवहार। हम किसी के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, अच्छा या बुरा होता है ना, तो वो क्या होता है? बर्ताव, व्यवहार। ओके, सेकंड है घाव। क्या है? घाव। इसका मतलब होता है चोट लगना। शरीर कहीं बॉडी पार्ट पर चोट लग जाती है ना, जैसे शेर को लगी थी, उसके पंजे में घाव हो गया, तो वो क्या था? चोट लगना। सहचर्य, क्या मतलब होता है इसका? साथ में, एक साथ, एक साथ दोस्ती करना होता है ना, वो क्या हुआ? सहचर्य। अगला है दुम। दुम क्या हुई? पूंछ। शेर की पूंछ थी ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं? दुम। ओके। सन्नाटा। सन्नाटा मतलब शांति, चुप्पी। हम कहते हैं ना चुप हो जाओ, सन्नाटा छा गया, शांति हो, शांत हो जाओ, तो वो क्या होते हैं? सन्नाटा मीन्स शांति, चुप्पी।
नेक्स्ट है दहाड़। दहाड़ मतलब शेर की आवाज। दहाड़ मतलब शेर की आवाज। ओके। मित्र, मित्र मतलब दोस्त। मित्र मतलब दोस्त। भाला, भाला मतलब एक औजार। भाला मतलब एक औजार। दंग रहना, दंग रहना मतलब हैरान हो जाना। दंग मतलब, दंग रहना मतलब हैरान हो जाना। ओके। स्वतंत्र, स्वतंत्र मतलब आजाद। स्वतंत्र मतलब आजाद। शब्दार्थ कंप्लीट। रिपीट अगेन। बर्ताव, व्यवहार, घाव, चोट, सहचर्य, साथ में, दुम, पूंछ, सन्नाटा, शांति, चुप्पी। दहाड़ मीन्स शेर की आवाज। मित्र का मतलब दोस्त। भाला एक औजार। दंग रहना, हैरान हो जाना। स्वतंत्र, आजाद। ओके स्टूडेंट्स, चलिए चेंज your next page. देखिए गुलामी का क्या अर्थ होता है इस चैप्टर में मैंने आपको समझाया था, तो ये आपको do your self work करने हैं। भारत देश को किसने गुलाम बनाया था ये भी आपको अपने आप लिखना है, और भारत देश कब आजाद हुआ था ये आपको do your self work notebook में करना है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वन, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो हमारा फर्स्ट प्रश्न है, प्राचीन काल में रोम में क्या होता था? फर्स्ट क्वेश्चन is, प्राचीन काल में रोम में क्या होता था? क्या होता था? लिखिए। Change your page. Androcles first page. प्राचीन काल में रोम में गुलामी का प्रचलन था। कैसा प्रचलन था? गुलामी का प्रचलन था। ओके, तो आप फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये लिखेंगे। Is that clear? Second question is, गुलामों के साथ क्या किया जाता था?
उनकी हालत कैसी होती थी? गुलामों के साथ, सेकंड क्वेश्चन है, गुलामों के साथ क्या किया जाता था? उनकी हालत कैसी होती थी? Change your page. First starting, गुलामों को पशुओं की तरह बाजार में बेच दिया जाता था। इसका आंसर क्या लिखेंगे हम? गुलामों को पशुओं की तरह बाजार में बेच दिया जाता था तथा उनके साथ बड़ा ही बुरा व्यवहार किया जाता था तथा उनके साथ बड़ा ही बुरा व्यवहार किया जाता था। Is that clear all of you? One and two question. Okay, third question is, Androcles का मालिक कैसे स्वभाव का था? वह एंड्रोक्लीज के साथ कैसे पेश आता था? तो इसका आंसर हमने कहाँ लिख पढ़ा था इसकी स्टोरी? फर्स्ट पेज पे चैप्टर स्टार्टिंग स्टार्ट कीजिए, जहां से हमारा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। देखिए लिखा हुआ है, एंड्रोक्लीज उसका मालिक उसे रोम से अफ्रीका ले गया। उसका मालिक उसे रोम से अफ्रीका ले गया। वह एंड्रोक्लीज से खूब काम करवाता, परंतु उसे पेट भर खाना तक नहीं देता। वह एंड्रोक्लीज से खूब काम करवाता, परंतु उसे पेट भर खाना तक नहीं देता। वह बड़ा ही कठोर इंसान था। कैसा इंसान था? वह बड़ा ही कठोर इंसान था। Third question is complete. Fourth question is, मालिक के घर से भागकर एंड्रोक्लीज कहाँ जा पहुंचा? मालिक के घर से भागकर एंड्रोक्लीज कहाँ जहां पहुंचा? देखिए, मालिक के घर से एंड्रोक्लीज भागकर एक घने जंगल में जा पहुंचा। ओके, स्टार्टिंग पेज। ओके, एक घने जंगल में जा पहुंचा। सबने क्वेश्चंस लगा लिए answers. Next five question is, शेर को क्या तकलीफ़ थी? एंड्रोक्लीज ने क्या किया? शेर को क्या तकलीफ़ थी? क्या तकलीफ़ थी? लर्न है सभी को। देखिए, पेज नंबर सेवन पे पंजे से, शेर के पंजे से खून बह रहा था। हम स्टार्टिंग में क्या करेंगे ऐड? पंजे से पहले क्या लिखेंगे? शेर के पंजे से खून बह रहा था, उसमें एक बड़ा सा कांटा चुभा हुआ था। उसमें क्या चुभा हुआ था? बड़ा सा कांटा चुभा हुआ था। Change your next page. Androcles ने कांटा निकाल दिया और घाव को थोड़ी देर तक हाथ से दबाए रखा। उस एंड्रोक्लीज ने कांटा निकाल दिया और घाव को थोड़ी देर तक हाथ से दबाए रखा। फाइव क्वेश्चन is complete रखा तक। ओके, लिख लिया सभी ने। सिक्स क्वेश्चन is, सिपाहियों ने एंड्रोक्लीज को क्यों पकड़ा? सिपाहियों ने एंड्रोक्लीज को क्यों पकड़ा? Page number eight, answer is, अचानक गायब हो जाने के कारण उसके मालिक ने उसके भाग जाने की खबर रोम की सरकार को दे दी थी, इसीलिए एंड्रोक्लीज को सिपाहियों ने पकड़ लिया। इसीलिए एंड्रोक्लीज को सिपाहियों ने पकड़ लिया। रिपीट अगेन, अचानक से स्टार्ट करेंगे। अचानक गायब हो जाने के कारण उसके मालिक ने उसके भाग जाने की खबर रोम की सरकार को दे दी थी। एंड्रोक्लीज को सिपाहियों ने पकड़ लिया, इसलिए एंड्रोक्लीज को सिपाहियों ने पकड़ लिया। Is that clear? Six question is complete. Next seven question is, पुराने समय में रोम में मौत की सजा कैसे दी जाती थी? पुराने समय में रोम में मौत की सजा कैसे दी जाती थी? Page number eight, उन दिनों मौत की सजा बड़े अजीब ढंग से दी जाती थी। स्टार्ट करेंगे इस पैरा को। सेवन नंबर डालिए। उन दिनों मौत की सजा बड़े अजीब ढंग से दी जाती थी। एक बहुत बड़े मैदान के चारों तरफ़, एक बहुत बड़े मैदान के चारों तरफ़ बादशाह, हकीम और शहर के लोग बैठ जाते थे। सजा पाए गए व्यक्ति को मैदान में, सजा पाए गए व्यक्ति को मैदान में भूखे प्यासे शेर के सामने छोड़ दिया जाता था। उसे अपने बचाव के लिए एक भाला दे दिया जाता था। चार पाँच दिन का भूखा शेर एक पिंजरे में बंद करके लाया जाता था और उसे मैदान में छोड़ दिया जाता था। भूखा शेर उस पर टूट पड़ता था। बात ही बात में शेर उसे चीर फाड़ कर खा जाता था। इस प्रकार सजा प्राप्त व्यक्ति को मौत की सजा दी जाती थी। Seven answers is complete. Okay students, then next one is eight question. Last is भूखा शेर एंड्रोक्लीज पर हमला न करके अपनी पूंछ क्यों हिलाने लगा? क्यों हिलाने लगा? पेज नंबर एट पर आंसर is वह शेर तो उसका पुराना दोस्त है। कैसे है? एंड्रोक्लीज ने उसे ध्यान से देखा और उसने क्या देखा? वह शेर तो उसका पुराना दोस्त है। यह वही शेर था जिसके घाव को एंड्रोक्लीज ने ठीक किया था। वह इसी के साथ गुफा में रह रहा था। उसने शेर की पीठ थपथपाई और उसे पुचकारा। शेर ने अपना सिर उसके पैरों में रख दिया। स्टार्टिंग वह शेर तो उसका पुराना दोस्त था। एंडिंग शेर ने अपना सिर उसके पैरों में रख दिया। Eight question is complete. Okay students, now All questions is complete. Next topic is रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। फर्स्ट है, गुलामों को पशुओं की तरह बाजार में बेच दिया जाता था। आप इधर ब्लैंक, ब्लैंक का मार्क करेंगे और क्या लिखेंगे? बेच दिया जाता था। ओके, सेकंड है, वह हमेशा अपने मालिक की कहाँ से छुटकारा पाना चाहता था? कैद से। कैद से छुटकारा पाने के बारे में सोचा करता था। ओके, थर्ड इज, अंधेरे के कारण वह रास्ता भटक गया और कहाँ पहुंचा? घने जंगल में पहुंच गया। अचानक वह, फोर्थ इज, अचानक एक दहाड़ सुनकर वह जाग गया। ओके, फाइव इज, एंड्रोक्लीज ने कांटा निकाल दिया। ब्लैंक में क्या आएगा? कांटा। घाव को थोड़ी देर तक हाथ से दबाए रखा। रिक्त स्थान is complete. Page number nine, सही उत्तर चुनकर निशान लगाइए। फर्स्ट है, एंड्रोक्लीज क्या था? बादशाह? नो। सेवक? नो। क्या था वो? गुलाम। तो गुलाम पे हम राइट का क्लिक करेंगे। ओके, इस कहानी से किस देश की गुलामी प्रथा के बारे में बताया है? रोम की। किसकी बताया है? रोम की। एंड्रोक्लीज रास्ता भटक कर कहाँ चला गया था? घने जंगल में। कहाँ चला गया था? घने जंगल में। Is that clear all of you? Chapter is complete. So हमारी ये वीडियो आज की यहीं समाप्त होती है। आप इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स, शब्दार्थ अपनी नोटबुक में नीट एंड क्लीन वर्क करेंगे। ओके, चैप्टर नेम भी डालेंगे और डेट भी डालेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तब तक के लिए bye bye all of you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।